गलज्ज्वल प्रवाह पावितस्थले। गलेऽवलम्ब्य लम्बितां भुजङ्गतुङ्गमालिकाम्। डमड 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 निनादमड्डमर्वयम् चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिवः शिवम्। धराधरेन्द्रनन्दिनी विलासबन्धुबन्धुरा। स्फुरद्दिगन्तसन्तति प्रमोदमानमानसे। कृपाकटाक्षधोरिणी निरुद्धदुर्धरापदि। क्वचिद्दिगम्बरे मनो विनोदमेतु वस्तुनिः। ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। एक बार फिर सभी का हार्दिक स्वागत है शिव महापुराण के रूद्र संहिता पाठ में। युद्ध कांड हमारा चल रहा है पंचम अध्याय, और उसमें हमारा आज छत्तीसवां अध्याय है, देवताओं और दानवों का युद्ध, शंखचूड़ के साथ वीरभद्र का संग्राम, पुनः उनके साथ भद्रकाली का भयंकर युद्ध करना और आकाशवाणी सुनकर निवृत्त होना। शिव जी का शंखचूड़ के साथ युद्ध और आकाशवाणी सुनकर युद्ध से निवृत्त हो, विष्णु को प्रेरित करना, विष्णु द्वारा शंखचूड़ के कवच और तुलसी के शील का अपहरण, फिर रुद्र के हाथों त्रिशूल द्वारा शंखचूड़ का वध, शंख की उत्पत्ति का कथन। सनत कुमार जी उवाच, सनत कुमार जी कहते हैं, महर्षि, जब उस दूत ने शंखचूड़ के पास जाकर विस्तार पूर्वक शिव जी का वचन कह सुनाया तथा तत्वतः उनके यथार्थ निश्चय को भी प्रकट किया, तब उसे सुनकर प्रतापी दानव राज शंखचूड़ ने भी परम प्रसन्नता पूर्वक युद्ध को ही अंगीकार किया। फिर तो वह <clears throat> तुरंत ही मंत्रियों सहित रथ पर जा बैठा और उसने अपनी सेना को शंकर के साथ युद्ध करने के लिए आदेश दे दिया। इधर अखिलेश्वर शिव जी ने भी तत्काल अपनी ही सेना, अपनी सेना को देवों को आगे बढ़ने की आज्ञा दी और स्वयं भी लीलावश युद्ध के लिए सन्नद्ध हो गए और फिर शीघ्र ही युद्ध आरंभ हो गया। उस ना, समय नाना प्रकार के रणवाद्य बजने लगे, वीरों के शब्द और कोलाहल चारों ओर सुनाई देने लगे।
मुने, इस प्रकार देवताओं और दानवों का परस्पर युद्ध होने लगा। उस समय वे दोनों धर्म सेनाएँ धर्मपूर्वक जूझने लगी। स्वयं महेंद्र वृषपर्वा के साथ लड़ने लगे। विष्णु दंभ के साथ भीषण संग्राम करने लगे। कोलासुर से काल, गोकर्ण से अग्नि, कालकय से कुबेर, मय से विश्वकर्मा, भयंकर से भयंकर मृत, भयंकर से भयंकर संहार से यम, कालांबिका से वरुण, चंचल से वायु, घटपृष्ठ से बुध, रक्ताक्ष से शनैश्चर, रत्नसार से जयंत, वर्चागणों से वसुगण, दोनों दीप्तिमानों से दोनों अश्विनी कुमार, धूम्र से नलकूबर, वैश्वानर, धुरंधर से धर्म, गणकाक्ष से मंगल, शोभाकर से वैश्वानर, पिपिट से मन्मथ, गोगामुख, चूर्ण, खड़ग, धूम्र, संहल, प्रतापी, विश्व और पलाश नामक असुरों से बारह आदित्य धर्मपूर्वक लोहा लेने लगे। इस प्रकार शिव की सहायता के लिए आए हुए अमरों का महासुरों के साथ असुरों के साथ युद्ध होने लगा। ग्यारह महारुद्र महान बल पराक्रम से संपन्न भयंकर से भयंकर असुर वीरों से भिड़ गए। उग्र और चंड आदि के साथ महामणि, राहु के साथ चंद्रमा और शुक्राचार्य के साथ बृहस्पति धर्म युद्ध करने लगे। इस प्रकार उस महायुद्ध में नंदीश्वर आदि भी शिवगण श्रेष्ठ दानवों के साथ संग्राम करने लगे। विस्तार भय से उनका पृथक पृथक वर्णन नहीं किया जा सकता। मुने उस समय सारी सेनाएँ निरंतर युद्ध में व्यस्त थी और शंभु काल्यसुत के साथ वटवृक्ष के नीचे विराजमान थे। उधर शंखचूड़ भी रत्नाभरणों से विश्व विभूषित हो करोड़ों दानवों के साथ रमणीय रत्न सिंहासन पर बैठे हुए थे। फिर देवताओं तथा असुरों में चिरकाल तक अत्यंत भयानक युद्ध होता रहा। तदंतर शंखचूड़ भी आकर उस भीषण संग्राम में जुट गया। इसी बीच महाबली वीरभद्र समर भूमि में बलशाली शंखचूड़ से जा भिड़े। उस युद्ध में दानवराज जिन जिन अस्त्रों की वर्षा करता था, उन, उनको वीरभद्र खेली खेल में अपने बाणों से काट डालता था। व्यास जी इस समय देवी भद्रकाली समर भूमि में जाकर बड़ा भयंकर सिंहनाद किया। उनके उस शब्द को सुनकर सभी दानव मूर्छित हो गए और उस समय देवी ने बारंबार अट्टहास किया और मधुपान करके वे रण के मुहाने पर नृत्य करने लगी। उनके साथ ही उग्र दृष्टा उग्रदंडा और कोटि कोटिवी ने भी मधुपान किया और अन्य अन्य देवियों ने भी खूब मधु पीकर युद्ध स्थल में नाचना आरंभ किया। उस समय शिवगणों तथा दवों के दलों में महान कोलाहल मचने लगा। सारा सुर समुदाय बहुत प्रकार से गर्जना करता हुआ हर्षमग्न हो गया। तदंतर काली ने शंखचूड़ के ऊपर प्रलयकालीन अग्नि की शिखा के समान उद्दीप्त आग्नेय अस्त्र चलाया, परंतु देव, देवराज, दानवराज वैष्णवास्त्र से उसे उन्होंने शीघ्र ही शांत कर दिया। तभी तब देवी भद्रकाली ने उस पर नारायण अस्त्र का प्रयोग किया। वह अस्त्र दानव शत्रु को देखकर बढ़ने लगा। जब प्रलय अग्नि की ज्वाला के समान उदीप्त होते हुए नारायण अस्त्र को देखकर शंखचूड़ दंड की भांति भूमि पर लेट गया और बारंबार प्रणाम करने लगा। उस, तब उस दानव को नम्र हुआ देखकर वह अस्त्र निवृत्त हो गया। तत्पश्चात देवी ने उस पर मंत्र पूर्वक ब्रह्मास्त्र छोड़ा। उस अस्त्र को प्रज्वलित होता हुआ देखकर दानवराज ने भूमि पर खड़े होकर उसे प्रणाम किया और ब्रह्मास्त्र भी उसका निवारण, ब्रह्मास्त्र ने भी उसका निवारण कर दिया। तदंतर वह दानवराज कुपित हो उठा और वेग पूर्वक अपने धनुष को खींचकर देवी के ऊपर मंत्र पाठ करते हुए दिव्य अस्त्रों की वर्षा करने लगा। भद्रकाली समर भूमि में अपने विस्तृत मुख को फैलाकर उन अस्त्रों को निगल गई और अट्ठास पूर्वक गर्जना करने लगी, जिससे दानव भयभीत हो गए। और तब शंखचूड़ ने काली के ऊपर एक सौ योजन लंबी शक्ति से वार किया, परंतु देवी अपनी दिव्यास्त्र समूह से उसके सौ टुकड़े कर दिए। यों उन दोनों में चिरकाल तक युद्ध होता रहा और सभी देवता तथा दानव दर्शक बनकर उसे देखते रहे। अंत में देवी ने महान कोपावेश में आकर उस उस पर वेग पूर्वक मुष्टि प्रहार किया। उसकी चोट से वह दानवराज चक्कर काटने लगा और उसी अक्षण मूर्छित हो गया। फिर अक्षण भर में ही उसकी चेतना लौट आई और वह उठ खड़ा हुआ। परंतु उस प्रतापी ने मातृबुद्धि होने के कारण देवी के साथ बाहु युद्ध नहीं किया। तब देवी ने उस दानव को पकड़कर उसे बारंबार घुमाया और बड़े क्रोध से वेग पूर्वक ऊपर को उछाल दिया।
प्रतापी शंखचूड़ वेग से ऊपर को उछला और पृथ्वी पर गिरकर पुनः उठ खड़ा हुआ। उस महायुद्ध में वह तनिक भी भ्रांत नहीं था, बल्कि उसका मन प्रसन्न था। तत्पश्चात वह भद्रकाली को प्रणाम करके बहुमूल्य रत्नों द्वारा निर्मित अपने परम मनोहर विमान पर जा बैठा। इधर कालिका भूख से विहल हो दानवों का रक्तपान करने लगी। इसी अवसर पर वहाँ यों आकाशवाणी हुई। ईश्वरी अभी रणभूमि में सिंहनाद करने वाले डेढ़ लाख दानवेंद्र और बचे हैं और ये बड़े उद्वत हैं, अतः तुम्हें अपना इनको आहार बना लेना चाहिए। परंतु देवी संग्राम में दानवराज शंखचूड़ को मारने के लिए मन मत दौड़ाओ, क्योंकि यह तुम्हारे लिए अवध्य है। ऐसा सम, निश्चय समझो। आकाशवाणी द्वारा कहे इन वचनों को सुनकर देवी भद्रकाली बहुत से दानवों का मांस भक्षण करने लगी और उनका रक्तपान करने लगी। फिर वे शिव जी के निकट गई और वहाँ उन्होंने शिव पूर्वा पर के क्रम से सारा युद्ध वृतांत कह सुनाया। व्यास जी ने पूछा, महाबुद्धिमान सनत कुमार जी, काली का वह कथन सुनकर महेश्वर उसने उस समय क्या कहा और कौन सा कार्य किया, इसे आप वर्णन करने की कृपा करें, क्योंकि मेरे मन में उसे सुनने की बड़ी उत्कंठा जागृत हो रही है। सनत कुमार जी कहते हैं, मुने, शंभु तो जीवों के कल्याण करता है, परमेश्वर और बड़े लीला विहारी हैं। वे काली द्वारा कहे इन वचनों को सुनकर उन्हें आश्वासन देते हुए हंसने लगे। तदंतर आकाशवाणी को सुनकर तत्वज्ञान विशारद स्वयं शंकर अपने गणों के साथ समर भूमि की ओर चल पड़े। बोल शंकर भगवान की जय। उस समय वे महावृषभ नंदी पर, नंदीश्वर पर सवार थे और उन्हीं के समान पराक्रमी वीरभद्र, भैरव और क्षेत्रपाल आदि उनके साथ थे। रणभूमि में पहुंचकर महेश्वर वीर रूप धारण, महेश्वर ने वीर रूप धारण किया। उस समय उन रुद्र की बड़ी शोभा हो रही थी। वे मूर्तिमान काल से दिख रहे थे। जब शंखचूड़ की दृष्टि शिवजी पर पड़ी तब वह विमान से उतरा और परम भक्ति के साथ दंड की भांति पृथ्वी पर लेट गया। उसने सिर के बल उन्हें प्रणाम किया। इस प्रकार नमस्कार करने के पश्चात वह तुरंत अपने विमान पर जा बैठा और कवच धारण करके उसने धनुष बाण उठाया। फिर तो दोनों ओर से बाणों की झड़ी लग गई। यों व्यर्थ ही बाण वर्षा करने वाले शिव और शंखचूड़ का वह उग्र युद्ध सैकड़ों वर्षों तक चलता रहा। अंत में युद्ध स्थल में शंखचूड़ का वध करने के लिए महाबली महेश्वर ने सहसा अपना वह त्रिशूल उठाया, जिसका निवारण करना बड़े बड़े तेजस्वियों के लिए भी असंभव है, अशक्य है। तब तत्काल ही उसका निषेध करने के लिए यों आकाशवाणी हुई, शंकर, मेरी प्रार्थना सुनिए और इस समय इस त्रिशूल को मत उठाइए। ईश, यद्यपि आप क्षण मात्र में, क्षण मात्र में पूरे ब्रह्मांड का विनाश करने में सर्वथा समर्थ हैं, फिर भी इस अकेले दानव शंखचूड़ की बात तो की बात ही क्या है? तथापि आप स्वामी के द्वारा देव मर्यादा का विनाश नहीं होना चाहिए प्रभु। महादेव, आप उस देव मर्यादा को सुनिए और उसे सत्य एवं सफल बनाइए। वह देव मर्यादा यह है कि जब तक इस शंखचूड़ के हाथ में श्री हरि का परम उग्र कवच वर्तमान रहेगा और इसकी पतिव्रता पत्नी पत्नी तुलसी का सतित्व अखंडित नहीं होगा, अखंडित हो रहेगा, तब तक इस पर जरा और मृत्यु अपना प्रभाव नहीं जमा सकेगी। अतः जगदीश्वर शंकर ब्रह्मा के इस वचन को सत्य कीजिए। तब सत्पुरुषों के आश्रय सुनकर शिव जी ने उस आकाशवाणी को सुनकर तथास्तु कहकर उसे स्वीकार कर लिया और विष्णु को उस कार्य के लिए प्रेरित किया। फिर तो शिव जी की इच्छा से विष्णु वहाँ से चल पड़े। वे तो मायावियों में भी श्रेष्ठ मायावी ठहरे। अतः उन्होंने एक वृद्ध ब्राह्मण का वेश धारण किया और शंखचूड़ के निकट जाकर उससे यूँ कहा, वृद्ध ब्राह्मण बोले, दानवेंद्र, इस समय मैं याचक होकर तुम्हारे पास आया हूँ, तुम मुझे भिक्षा दो। दीनवत्सल, अभी मैं अपने मनोरथ को प्रकट नहीं करूँगा। जब तक तुम देना स्वीकार कर, जब जब तुम देना स्वीकार कर लोगे, तब पीछे मैं उसे बताऊँगा और तब तुम उसे पूर्ण करना। ब्रह्मा, ब्राह्मण की बात सुनकर राजेंद्र शंखचूड़ का मुख और नेत्र प्रसन्नता से खिल उठे और उसने ओम कहकर उसे स्वीकार कर लिया। तब ब्राह्मण ने छल पूर्वक कहा, दानव, दानवेंद्र, मैं तुम्हारा कवच चाहता हूँ। यह सुनकर ऐश्वर्यशाली दानव राज शंखचूड़ ने, जो ब्राह्मण भक्त और सत्यवादी था, वह दिव्य कवच जो उस प्राण के समान था, ब्राह्मण को दे दिया। इस प्रकार श्री हरि ने माया द्वारा उससे वह कवच ले लिया और वह फिर शंखचूड़ का रूप धारण करके तुलसी के पास पहुँचे। वहाँ जाकर उसके आत्मा एवं तुलसी के नित्य स्वामी श्री हरि ने शंखचूड़ रूप से उसकी शील का हरण कर लिया। इसी समय विष्णु भगवान ने शंभु से अपनी सारी बात कह सुनाई। तब शिव जी ने शंखचूड़ के वध के निमित्त अपना उदित त्रिशूल हाथ में लिया। परमात्मा शंकर का वह विजय नामक त्रिशूल अपनी उत्कृष्ट प्रभा बिखेर रहा था। उससे सारी दिशाएँ पृथ्वी और आकाश प्रकाशित हो उठे। वह मध्यकालीन करोड़ों सूर्यों तथा प्रलय अग्नि की शिखा के समान चमकीला था। उसका निवारण करना संभव था। वह दुर्धर्ष कभी व्यर्थ न होने वाला और शत्रुओं का संहारक था। वह तेजों का अत्यंत उग्र समूह संपूर्ण शास्त्रार्थों का संहारक, भयंकर और सारे देवताओं तथा असुरों के लिए दुस्सह था। वह एक ही स्थान पर ऐसा दमक रहा था, मानो लीला का आश्रय ले संपूर्ण ब्रह्मांड का संहार करने के लिए उद्यत हो गया हो। उसकी लंबाई एक हज़ार धनुष और चौड़ाई सौ हाथ थी। उस जीव ब्रह्म स्वरूप शूल का किसी के द्वारा निर्माण नहीं हुआ था, उसका रूप नित्य था। आकाश में चक्कर काटता हुआ वह त्रिशूल शिवजी की आज्ञा से शंखचूड़ के ऊपर गिरा और उसने क्षण में ही उसे राखी, राख का, राख की ढेर बना दिया। विप्र महेश्वर का वह शूल मन के समान वेगशाली था। वह शीघ्र ही अपना कार्य पूर्ण करके शंकर के पास आ पहुँचा, फिर आकाश मार्ग से चला गया। और उस समय स्वर्ग में दुंदुभियां बजने लगी, गंधर्व और किन्नर गान करने लगे। देवों तथा मुनियों ने स्तुति करना आरंभ किया, अप्सराएँ नृत्य करने लगी, शिव जी के ऊपर लगातार पुष्पों की वर्षा होने लगी और ब्रह्मा, विष्णु, इंद्र आदि सभी देवता मुनिगण उनकी प्रशंसा करने लगे। दानवराज शंखचूड़ भी शिव जी की कृपा से शाप मुक्त हो गया और उसे उसके पूर्व श्री कृष्ण पार्षद रूप की प्राप्ति हो गई। शंखचूड़ की हड्डियों से शंख जाति का प्रादुर्भाव हुआ, जिस शंख का जल शंकर के अतिरिक्त समस्त देवता के लिए प्रशस्त माना जाता है। महामुने श्रीहरि और महालक्ष्मी श्रीहरि और लक्ष्मी को तथा उनके संबंधियों को भी शंख का जल विशेष रूप से अत्यंत प्रिय है।
किंतु शिव के लिए नहीं। इस प्रकार शंखचूड़ को मारकर शंकर, उमा, स्कंद और गणों के साथ सवार प्रसन्नतापूर्वक नंदीश्वर पर सवार हो शिवलोक को चले गए। भगवान विष्णु ने वैकुंठ के लिए प्रस्थान किया और देवगण परमानंद मग्न होकर अपने अपने लोकों में चले गए। उस समय जगत में चारों ओर शांति छा गई। सबको निर्विघ्न रूप से सुख मिलने लगा। आकाश निर्मल हो गया। सारी पृथ्वी पर उत्तम उत्तम मंगल कार्य होने लगे। मुने, इस प्रकार मैंने तुमसे महेश के जिस चरित्र का वर्णन किया है, वह आनंददायक, सर्व दुख सर्व दुखहारी, लक्ष्मीप्रद और संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाला है। इति श्री रेवा खंडे रुद्र संहिता नाम पंचमोध्याय युद्ध कांड का आज हमारा छत्तीस, सैतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस। आज हमारे चालीस अध्याय पूर्ण हुए। इकतालीसवें अध्याय में हम करेंगे विष्णु द्वारा तुलसी के शील का हरण का वर्णन, कुपित हुई तुलसी द्वारा विष्णु को श्राप, शंभु द्वारा तुलसी और शालिग्राम शिला के महात्म्य का वर्णन। ओम नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय। शंकर शिव भोले, जय भोलेनाथ, जय शिव शंभु।